पाइल्स से गंभीर रोग है। आम तोर पर अपान द्वार यानि गुदा द्वार से समध्द सभी रोगों को पवासीर या पाइल्स ही समझ लिया जाता है। यही नहीं। कई बार तो लोगों को बता भी नहीं चलता है कि उन्हें पाइल्स है। तो आईए। पाइल्स के बा जैसे एनस के अंदर और बाहर या किसी एक जगा पे मस्से जैसी स्थिती बन जाती है। जो कभी अंदर भी रहते हैं और कभी बाहर भी आ जाते हैं। मल द्वार के आसपास की तवचा सक्थ हो जाती है या फट सी जाती है। इस कारण इस हिस्से में सूजन और तेज दर्द रहने लगता है। डॉक्टर पाइल्स फ्री में आपको मिलती है तीन ओशदियां। पहली आयूरवेदिक रसायन से बने कैपस्यूल्स, दूसरा 25 से भी अधिक जड़ी बूटियों से बना पाउडर। मिलने वाले किसी और दवा, किसी और प्रोड़क्ट में नहीं है। ये डॉक्टर पाइल्स फ्री दवा के बारे मताया और हमें तुरन लेने के लिए कहा। राम जी की कसम बहुती बढ़िया दवा निकली। अब हमें कुछी समय हुगा होगा ये डॉक्टर पाइल्स फ्री दवा लेते हुए। अब बहुत ज़्यदा आराम है। दर्द तो है ही नहीं। और मलके संग जो खूना था था वो तो बिल्कुली बंद हो चुका। तो अगर आपको खूनी बवासीर है ये आपकी पाइल्स शुरू आती स्टेश पर है। तो आज से ही डॉक्टर पाइल्स फ्री यूज़ करना शुरू करते है। क्योंकि पाइल्स के इलाज बेकी गए देरी आपके लिए ओपरेशन तक की नौबत ला सकती है। और फिर ओपरेशन के नाम पर इनके साथ जो हुआ वो आपके साथ भी हो सकता है। मुझे फिर दो डहाई साल से ये पाइल्स की प्राब्लम हो गई थे। मेरी लापरवाई की वज़ा से पाइल्स का दर्द इतना बढ़ गया था कि मुझे कपड़े पहनने में भी दिक्कत होती थे। चलते हुए दर्द होता था। बड़ी औकवर्ड इस्तिती हो गई थी। मैं परिशान होकर डॉक्टर से मिलने के लिए घर से निकला। तो घर के पास बने एक सुलब शोचाली के दीवार पर पाइल्स और बगंदा ठीक करने वाले डॉक्टर का एड़ पड़ा। उस जॉक्टर ने मुझे इलाज के लिए 21,000 रुपे लिए और मुझे एक तेल दिया और गरम पानी में डाल कर सीकाई करने को कहा। कुछ समय तक तो आराम हुआ। लेकिन उसके बाद फिर मुझे पाइल्स की वही समस्या शुरू हो गई। फिर मैंने एक और डॉक्टर को दिखाया। उसने तो मुझे ऑपरिशन तक के लिए कहा। और 25,000 रुपे में वो सूत्र पतती वाला ऑपरिशन भी किया। लेकिन पिछले चार महीने से मुझे फिर से अपान दुआर के आसपस दर्द, धरारें और मस्से बनना फिर से शुरू हो गए। इस बिमारी से मैं तंग आ चुका था। तब मैंने शहर के सबसे बड़े डॉक्टर मित्तल से अपनी बिमारी डिसकस के। दॉक्टर मित्तल ने मुझे डॉक्टर पाइल्स फ्री यूज करने को कहा। अब इतने बड़े डॉक्टर कहरे है तो मैंने तुरंत ओरर किया। कसम से, क्या जबर्दस्त दवा है डॉक्टर पाइल्स फ्री? अभी इसे यूज़ करते हुए कुछ ही वक्त हुआ है अब मेरे कोई दर्द नहीं है टॉयलेट जाने में भी मुझे कोई जोर नहीं लगाना पड़ता साब कुछ एक दम नॉर्मल काश कि डॉक्टर पाइल्स फ्री मुझे पहले मिल गया होता तो मुझे ऑपरेशन नहीं कर लो गलत खान पान की वज़े से पाइस जैसा रोग होता है तो अब आप कहेंगे भाईया क्या खाना पीना बंद कर दे जी नहीं मैं ऐसा नहीं कह रहे हैं हम तर्फ यह कह रहे हैं कि गलत खान पान की वज़े से आपको ये भयानक रोग हो जाए, आप उससे बच्चे. Dr. Piles Free, पुरानी से पुरानी कब्स को ठीक करने. भर्षों पुरानी बवासी, भगंदर, पिस्टुला, पिशर को जड़ से मिटाने में पेहद असरदार और लाबकारी है. पौर रूप से प्राकर्तिक, आईरिवेदिक जड़ी ब्यूटियों से बने होने के कारण, Dr. Piles Free के कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं. मैं एलेक्ट्रिक विभाग में बिजली के बिल जमा करने का काम करती हूँ. ओफिस में दिन भर बैठे रहना पड़ता है. यही कोई छे मैंने पहले मुझे भगंदर की परेशानी हो गई. इतना दर्द, इतना दर्द होता था कि पूछे मत. ओफिस में बैठ कर काम कर नहीं सकती. पंदरा दिन की मेडिकल लेव ले ली. घर पर शुरू-शुरू में तो देशी नुसके अपना है. जब उससे कोई फर्क नहीं पड़ा, तो डॉक्टरों के चकर भी लगाए. आप तो अच्छी तरसे जाते हैं. आज कल का सिस्टम. इलाज के नाम पर मरीज के साथ तरह तरह के एक्स्पेरिमेंट्स, दुनिया भर के टेस्ट, भारी बिल, दवाओं के साइड इफेक्स होतों अलग से. सब कुछ हुआ, बस मेरा भगंदर रोख बिल्कुल ठीक नहीं हुआ. में और मेरे मिस्टर बिल्कुल परिशान हो चुके थी. पैसा भी खर्च हो रहा था, और इलाज भी नहीं मिल रहा था. लेकिन कहते हैं न, जहां चाह है, वहां रहा है. टीवी पर डॉक्टर पाइल्स फ्री का प्रोग्राम देखा. डॉक्टर पाइल्स फ्री और्डर किया. वाह, क्या दवाफल आई है. चन्द मेनों में मेरी भगंदर की परिशानी पूरी तरह से ठीक हो गई. मेरे एक्पीरेंस से तो मैं यहीं कहूंगी, डॉक्टर पाइल्स फ्री वास्तव में भगंदर का एकदम सुरक्षित और कारगर इलाज है. सिर्फ बीना जी ने ही नहीं, और भी कई लोगों ने डॉक्टर पाइल्स फ्री की दवासे अपनी इस बीमारी से छुटकारा पाया है. और बहुती दर्दनाग दर्द से निजात पाई. शर्म के मारे किसी को अपनी बीमारी के बारे में ना बताना भी जान लेबा हो सकता है. आपकी इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर पाइस फ्री बनाया गया है. ताकि आप घर बैठे अपना इलाज कर सकें और किसी के सामने अपनी बीमारी बता कर शर्मिंद की महसूस ना करें. यहां शिमला में मेरा होटेल का बिजनस है. आप तो जानते हैं जी, शिमला में कितनी धंडी पड़ती है. अब ऐसी ठंडी जगे पर अपने आपको गर्म रखने के लिए रोज, दॉन्वेज, खाना, ड्रिंक करना तो जी, आम बात है. और फिर ठंड के कारण, पानी भी कम पीने में आता है, तो हो गया जी, पेट खराब. सोचा, थोड़ा गर्म पानी प्यूंगा तो सब ठीक हो जाएगा, लेकिन लापरवाही करता गया, रूटीन में अटरम-शटरम सब खाता गया. कब रहने लगी, अपान द्वार के आसपास सूजन और दर्थ रहने लगा, काम करना मुश्किल हो गया था जी, डॉक्टर को दिखाया, तो वो बोले, वो, क्या नाम है, हाँ, अफिस्चुला हो गया है, उसने लंबी चौड़ी दवाई लिग दी, दवाई ली भी, लेकिन कोई खास फायदा नहीं हुआ जी, एक दिन शौट से निकला, तो दर्थ के मारे धंड में भी पसीना आ रहा था, मेरी हालत देखकर मेरे एक साउध इंडियन कस्टमर ने मुझे अपने बैग में से डॉक्टर पाइल्स फ्री की दवा निकाल कर दी और इसे रेगिलर तीन म महिने तक लगातार दवा ली, जी घजब की बात है इस दवा में, मैं तो कहूंगा डॉक्टर पाइल्स फ्री दवा नहीं, एक चमतकार है चमतकार डॉक्टर पाइल्स फ्री में मौझूद है एक विशिश फॉर्म्यूला, टोटल क्यार, यानि कि ये बवासीर, भगंदर, फिस्टूला, फिशर, पिलोंडिल, साइनेस जैसे सबी अपान द्वार रोगों का संपूर इलाज करता है, वो भी बिना किसी दर्द और बिना किस डॉक्टर पाइल्स फ्री यूज करने के पहले दिन से ही असर दिखाते हुए, कुछ महीनों में ही पाइल्स से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा दिलाने में मददगार साबित हुआ है, डॉक्टर पाइल्स फ्री को बाजार में लॉंच करने से पहले, दस साल से भी अध गर बैठे डॉक्टर पाइल्स फ्री मंगवाने के लिए स्क्रीन पर दिये गए नंबर्स पर हमें तुरंत फोन करें, इसके निर्माण की वास्तविक कीमत तो 5000 से भी अधिक है, लेकिन हमारे पाइल्स मिटाओ अभियान के तहत अभी कॉल करने पर ये आपको मिलेगा सिर्फ 2700 रुपए में, VPP Charges 150 रुपए अलग से लिया जाएगा, आप चाहें तो SMS द्वारा भी डॉक्टर पाइल्स फ्री मंगवा सकते हैं, इसके लिए टाइप करें SKS और भेज दे 54242 पर, और हाँ, वेब बुकिंग करवाने पर आपको मिलता है 5%, जी हाँ, पूरे 5% का डिसक कर अपा सकते हैं, हाँ, बाजार में बिकने वाली नकली दवाईयों से सावधान रहने की जरूरत है, सही इलाज अगर आपके हाथ में है, तो कोई भी बीमारी आपको ज्यादा दिनों तक परिशान नहीं कर सकती, कुछ लोग जीने के लिए खाते हैं, और कुछ लोग खान के लिए जीते हैं, मगर सबसे जादा जरूरी बात ये है कि आपकी सेहत, सिर्फ आयरुवेदी नहीं, मेडिकल भी यही मानता है, कि सारी बीमारीों की जड़ ये पेट है, और इसी पेट की खराबी, यानि कब्स से होती है, पाइल्स, जो आपके दिन कच्छे हैं, और रात अंद्रे दिनों में आप फिर से अपनी नॉर्मल लाइफ चीने लगेगे, यही डॉक्टर पाइसली का दावार